नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल STUDYFIND में। मैं हूं आपके साथ अमरजीत कुमार। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान चुके हैं कि Bihar Police Constable का जो एग्ज़ाम 14 मार्च को हुआ था, उसमें जो है क्वेश्चन हार्ड लेवल का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो उसी के अनुसार अब जिसका एग्ज़ाम जो है अब 21 मार्च को होने वाला है, उसको जो है उसी के अनुसार अब जो है मेहनत करना पड़ेगा। अगर वो उसके अनुसार मेहनत नहीं करते हैं तो फिर जो है उसका रिजल्ट नहीं हो पाएगा। ओके दोस्तों, तो आज की क्लास में हम लोग जो है टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करवाने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो मैं आप लोगों से मेरा निवेदन रहेगा कि आप लोग जो है इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखिएगा। ओके दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो पर, निर्वात में जो है प्रकाश की गति कितनी होती है? तो हम लोग जानते हैं कि निर्वात में जो प्रकाश की गति होती है तीन गुना दस पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड। ओके, और हम लोग जानते हैं प्रकाश की गति को जो है सी से सूचित करते हैं, तो इसका आंसर, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ऑप्टिकल फाइबर के पीछे का क्या सिद्धांत है दोस्तों, आप लोग को यह बताना है। तो उससे पहले आप लोग यह जानिए कि ऑप्टिकल फाइबर होता क्या है। तो ऑप्टिकल फाइबर का उपयोग जो है बड़े पैमाने पर लंबी दूरी के माध्यम से ऑडियो और वीडियो सिग्नल को जो है प्रसारित करने के लिए जो है ऑप्टिकल फाइबर का उपयोग किया जाता है। और ऑप्टिकल फाइबर जो है यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे काम करता है। ओके दोस्तों, तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे जो है ऑप्टिकल फाइबर काम करता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कुल आंतरिक प्रतिबिंब। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब ये क्वेश्चन जो है दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा एक मोनोसेक्राइड है, तो आप लोग को बताना है। तो इसका आंसर होगा डेक्सट्रोज जो होता है दोस्तों, यह मोनोसेक्राइड क्या है, चीनी है। डेक्सट्रोज जो होता है यह मोनोसेक्राइड चीनी है। और चीनी का फॉर्मूला होता है होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। ओके दोस्तों, तो इसमें जो है आप लोग को इतना जानना आवश्यक है। और बाकी जो होता है माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज, यह जो है डीसेक्राइड, डीसेक्राइड जो है चीनी है। क्या है, डीसेक्राइड चीनी है। तो इसको जो है आप लोग ये याद कर लीजिएगा, क्योंकि जो है क्वेश्चन यहाँ से आने की पूरी पूरी संभावना है। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा लोहे का मुख्य अयस्क है? अब, अब आप लोग को यह बताना है इनमें से जो है कौन लोहा का मुख्य अयस्क है। तो हम लोग जानते हैं मैग्नेटाइट जो है यह लोहा का अयस्क होता है, मुख्य अयस्क। और इसका फॉर्मूला होता है क्या होता है, F E three O four होता है लोहा का, मतलब इनकी मैग्नेटाइट का फॉर्मूला। तो इसको जो है आप लोग याद कर लीजिएगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब, अब देखिए दोस्तों, लोहा का जो है अन्य अयस्क का नाम क्या क्या है वो देख लीजिए। एक है, एक होता है हेमेटाइट। क्या होता है, हेमेटाइट। और एक होता है दोस्तों, हेमेटाइट के बाद क्या होता है, हेमेटाइट हुआ, उसके बाद होता है लिमोनाइट। क्या होता है, लिमोनाइट। तो इतना जो है आप लोग को इसमें जानना आवश्यक होगा। इस, इस, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ।
निम्नलिखित में से कौन सा जो है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक पेट्रोल के जलने से निकलता है? तो हम लोग जानते हैं कि, कि पेट्रोल को जलाने पर जो है NOx, कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन निकलता है। NOx का मतलब हुआ है नाइट्रस साइनाइड। क्या होता है दोस्तों इसका अर्थ? इसका अर्थ होता है नाइट्रस ऑक्साइड। ओके, और कार्बन मोनोऑक्साइड, बेंजीन जो है यह सभी जो है पेट्रोल के जलने पर निकलता है। तो इस, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ। वॉशिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है दोस्तों? तो वॉशिंग सोडा का जो होता है रासायनिक नाम sodium carbonate, N A two C O three. क्या होता है? सोडियम कार्बोनेट होता है रासायनिक नाम वॉशिंग सोडा का। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सोडियम कार्बोनेट होगा। अब इसमें हम लोग जानते हैं बेकिंग सोडा का क्या होता है रासायनिक नाम, तो वह होता है सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी कि N A H C O three जो होता है यह बेकिंग सोडा का रासायनिक फार्मूला होता है इतना। ओके, तो अब, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ। अब क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, प्लांट सेल की दीवार किससे बनी हुई रहती है? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि प्लांट सेल की जो होती है दीवार वह सेलुलोज की बनी होती है। किसकी? तो सेलुलोज की। ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। जाइलम के द्वारा जो है दोस्तों, जाइलम के द्वारा किसी पेड़ पौधे में जो है जल का परिवहन होता है जाइलम के द्वारा, और फ्लोएम के द्वारा जो है कार्बनिक पदार्थों का परिवहन होता है। ओके, और, और जो है मतलब इनकी क्लोरोफिल जो होता है यह प्रकाश संश्लेषण में भाग लेता है क्लोरोफिल। तो इसका आंसर होगा option number C cellulose. Okay, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ। कौन सा एसिड मानव शरीर में मांसपेशियों में ऐंठन का कारण बनता है? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि लैक्टिक अम्ल के कारण जो है मानव शरीर में थकान पर यह अम्ल बनता है। मतलब जो इसी अम्ल के कारण जो है मानव को, मानव की मांसपेशियों में जो थकान लगता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लैक्टिक अम्ल। अब चलते हैं अवायु शोषण क्या होता है। अवायु शोषण तो हम लोग जानते हैं कि अवायु, अवायु का मतलब होता है नहीं वायु, मतलब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो शोषण होता है उसको हम लोग कहते हैं अवायु शोषण। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, O2 के बिना शोषण। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ। किस रक्त समूह को जो है सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता माना जाता है? इसमें जो है एक आता है सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता और एक, एक होता है सार्वभौमिक दाता। तो सार्वभौमिक जो होता है प्राप्तकर्ता यह होता है ए बी ग्रुप, और सार्वभौमिक जो होता है दाता वह होता है ओ ग्रुप। तो इसमें कह रहा है सार्वभौमिक प्राप्त करता है, तो इसका आंसर होगा option number B A B group जो है इसके अंतर्गत आते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगला की तरफ।
निम्नलिखित में से जो है किसे कार्नोट पुरस्कार दो, 2018 से सम्मानित किया गया? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि पीयूष गोयल को जो है 2018 में जो है कार्नोट पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ओके, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगला की तरफ। इंटरपोल के अध्यक्ष के रूप में जो है किसे चुना गया है दोस्तों? तो इंटरपोल के अध्यक्ष के रूप में जो है किम जोंग यांग को चुना गया है। किसको? किम जोंग यांग को चुना गया है इंटरपोल के अध्यक्ष के रूप में। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस देश ने पंज तीर्थ धार्मिक स्थल को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया है दोस्तों? तो इसका आंसर होगा पाकिस्तान ने जो है पंच तीर्थ धार्मिक स्थल को जो है राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया गया है। तो इसका आंसर होगा पाकिस्तान। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पाकिस्तान के पहले हिंदू सिविल जज के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो मैं आप लोग को बता दूं कि इसका आंसर क्या हो सकता है दोस्तों। तो इसका आंसर होगा सुमन कुमारी। सुमन कुमारी को जो है, सुमन कुमारी को यह इसको जो है हिंदू मतलब कि पाकिस्तान में जो है हिंदू सिविल जज के रूप में नियुक्त किया गया है। किसको? तो सुमन कुमारी को। तो ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत का राष्ट्रीय युद्ध स्मारक कहाँ स्थित है दोस्तों? तो भारत का जो है राष्ट्रीय युद्ध स्मारक वह नई दिल्ली में स्थित है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत के किस देश के साथ जो है एक्स फोर हंड्रेड ट्रायफ डील पर हस्ताक्षर किए हैं? तो रूस जो है दोस्तों, रूस यह भारत के साथ जो है S four hundred Triumph deal पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इसको जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो इसका आंसर होगा option number C, sorry option number B होगा, रूस होगा। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यूएनएससी में जो है किसे आतंकवादी घोषित किया गया है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि मसूद अजहर को जो है यूएससी में जो है यूएनएससी में जो है आतंकवादी घोषित किया गया है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत का रैंक कहाँ पे है? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि विश्व बैंक ने जो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में जो है भारत का रैंक जो है सतहत्तरवां रखा है, यानी कि सेवेंटी सेवन रखा है। तो इसका आंसर होगा option number C right answer. अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत का पहला रोकोकॉप कहाँ प्रारंभ किया गया है दोस्तों? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आप लोगों के सामने। भारत का पहला जो है रोकोकॉप कहाँ प्रारंभ किया गया है? तो मैं आप लोगों को बता दूं कि भारत का जो है पहला रोकोकॉप यह केरल में प्रारंभ किया गया। कहाँ पे? केरल में प्रारंभ किया गया है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को जो है आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। Best of luck.